जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक शानदार पेनी स्टॉक जिसका नाम Decipher labs है, इस कंपनी के बारे में। अभी कुछ समय पहले इस कंपनी ने लगभग डेढ़ सौ रुपये तक का हाई छुआ था और डेढ़ सौ रुपये से भी इसका प्राइस होकर कम होकर लगभग बत्तीस रुपये के आसपास आ गया है। हालांकि प्राइस लगातार कम क्यों हो रहा है इसके बारे में बात होगी। साथ में हम लोग यह भी जानेंगे कि क्योंकि अभी सस्ता वैल्यूएशन पर मिल रहा है, क्योंकि पी रेशियो भी इसका लगभग दो के आसपास है और प्राइस भी कम होकर बत्तीस रुपये के आसपास आ गया है, तो क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए लॉन्ग टर्म के नज़रिए से या नहीं, आइए इस वीडियो में समझते हैं। देखिए, Decipher labs बेसिकली दो सेक्टर में काम करने वाली कंपनी है। एक तो फार्मा सेक्टर से बिलोंग करती है और दूसरा आईटी सेक्टर में भी ये कंपनी काम करती है। लेकिन इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है फार्मा सेक्टर का ही है, क्योंकि इसका मेजर रेवेन्यू फार्मा सेक्टर से ही कंपनी को प्राप्त होता है। देखेंगे फार्मा सेक्टर में कंपनी ट्रेडिंग भी करती है। ट्रेडिंग करने का मतलब कि खरीद फरोख्त करना, और मैन्युफैक्चरिंग भी करती है। तो फार्मा सेक्टर में किस चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग करती है? फार्मास्यूटिकल्स ड्रग्स का, यानी कि दवा ववा बनाती है और उसी को खरीद खरीद फरोख्त करती है, जिसको ट्रेडिंग कहते हैं। और अगर आईटी सेक्टर में देखा जाए तो एक कंपनी डिजिटली सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है कंपनियों को, अलग-अलग कंपनियों को, जैसे सॉफ्टवेयर बनाना, किसी सॉफ्टवेयर में बग है तो उसको पहचान के उस कमी को दूर करना, यही सब इस कंपनी का काम है। तो आप काम समझ गए। अब आइए, एक छोटी सी कंपनी जिसका तकरीबन मार्केट कैप है बत्तीस करोड़ रुपए के आसपास और शेयर प्राइस देखेंगे तो शेयर प्राइस भी लगभग बत्तीस रुपये के आसपास चल रहा है। आज के दिन इसके शेयर प्राइस में उछाल देखने को मिला है, लगभग डेढ़ डेढ़ परसेंट के आसपास इसके शेयर में तेजी देखने को मिली है। जबकि आप देखेंगे तो पिछले छः माह से कंपनी के शेयर में लगातार गिरावट हो रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक लगभग चालीस परसेंट के आसपास टूट चुका है और पिछले एक माह में भी कोई अच्छा खासा ग्रोथ इस स्टॉक में देखने को नहीं मिला है। एक माह में भी लगभग तैंतीस परसेंट ये स्टॉक टूट चुका है, लेकिन आज इसमें डेढ़ परसेंट उछाल देखने को मिला है, जबकि बाजार का माहौल भी निगेटिव है, उसके बावजूद स्टॉक में उछाल देखने को मिला है। और अच्छी बात यह भी है कि जहां पर कल इस स्टॉक ने क्लोजिंग दिया था इकतीस रुपये तीस पैसा पर, जब आज बाजार ओपन हुआ तो इससे अधिक प्राइस पर इसने अपना ओपनिंग दिया। जब ऐसी सिचुएशन किसी स्टॉक में बनती है तो वो उस स्टॉक के लिए अच्छा होता है। और देख सकते हैं आज लगभग लगभग साढ़े बत्तीस रुपये के आसपास का इसने हाई भी लगाया। वहीं अगर बावन वीक के हाई की बात करें साल भर में, तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास इसने अपना हाई बनाया था। लेकिन और ये हाई बनाया था दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में। देखिए दिसंबर का लास्ट दिन था, उसी दिन इसने एक सौ छियालीस रुपये के हाई को टच किया था। लेकिन जैसे नया साल शुरू हुआ तो नया साल इस कंपनी के लिए अच्छा नहीं रहा और नया साल में दो हज़ार बाईस में कंपनी ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। इसका प्राइस लगातार कम होता गया और कम होकर अभी बत्तीस रुपये के आसपास आ गया है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि प्राइस कम क्यों हुआ, इसके पीछे की वजह यह है कंपनी का पुअर सेल्स ग्रोथ। और बेसिकली इसके फंडामेंटल की बात कर रहे हैं। देखिए हुआ यह है कि दिसंबर में कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था और उसके पहले के भी क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे आए थे, लेकिन दिसंबर के बाद जितने भी कंपनी के क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं सभी में कंपनी का सेल्स ग्रोथ लगातार डिक्रीज हुआ है, यानी कि कम हुआ है। अब चूंकि सेल्स नहीं हुआ है तो जाहिर सी बात है कंपनी का प्रॉफिट भी डिक्रीज होगा। हालांकि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में कंपनी का प्रॉफिट क्वार्टर फोर के मुकाबले बढ़ा है, लेकिन इसके पीछे की वजह यह है कि पिछले क्वार्टर में कंपनी को अदर सोर्सेज से इनकम थोड़ा बहुत हुआ था जिसकी वजह से प्रॉफिट बढ़ा है, लेकिन मेन प्रॉफिट तब बढ़ना चाहिए जब कंपनी के जो रेवेन्यू होता है वो अगर बढ़ता है तो उससे जब प्रॉफिट बढ़ता है तो वो हम इसके बिजनेस में इंक्लूड करते हैं। अदर इनकम जो कंपनी को होता है और उससे प्रॉफिट बढ़ता है तो वो कुछ खास मायने नहीं रखता है। अब सीधे मुद्दे पर आते हैं कि हमें क्या करना है, हमें क्या करना चाहिए। देखिए, किसी भी चीज़ के दो साइड होते हैं, एक प्रोज होता है एक कॉन्स होता है। पहले प्रोज की बात करते हैं। अच्छी बात यह है कि कंपनी का आर ओ ई और आर ओ सी दोनों पॉजिटिव में है। कंपनी का बुक वैल्यू अभी पॉजिटिव में लगभग चौबीस रुपये के आसपास है और अभी भी इस कंपनी का शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू से ऊंचाई पर है, ये काफ़ी अच्छी बात है। और इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी अपना कर्जा लगातार कम करते आ रही है, कर्जा बहुत कम रह गया है। कुछ बुरी बात यह है कि कंपनी के प्रमोटर्स अपने हिस्सेदारी कम कर रहे हैं और इसके अलावा इस स्टॉक में कोई भी एफ I I या डी I I का होल्डिंग्स नहीं है। इसके अलावा फंडामेंटल की अगर बात करें तो जैसे मैंने यहाँ बताया कि पिछले दो क्वार्टर से कंपनी के क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो ये नेगेटिव बातें हो गई। अब इस दोनों आधार पर यदि हम इसका कंक्लूजन निकालें कि हमें इसमें क्या करना चाहिए तो देखिए, यदि आप रिस्क लेना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत पैसों के साथ जो अगर डूब भी जाए तो आपको तनाव नहीं हो, इसमें लगा सकते हैं, क्योंकि एक तो इसका शेयर प्राइस अभी काफ़ी कम हो गया है और दूसरा अभी सस्ता वैल्यूएशन पे मिल रहा है क्योंकि पी दो के आसपास है जो काफ़ी शानदार है। और फंडामेंटल ऐसा तो नहीं है कि हमेशा क्वार्टर का रिजल्ट खराब ही आएगा, जब क्वार्टर रिजल्ट अच्छा आने लगेंगे तो शेयर प्राइस भी बढ़ने लगेगा। और जो नेगेटिव बात यह है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग कम हो रही है, तो कोई बात नहीं, जब शेयर प्राइस बढ़ेगा तो प्रमोटर्स खुद अपने शेयर्स को बाई करने लगेंगे। तो उम्मीद करता हूँ इससे रिलेटेड जो बातें थी मैंने आपको बताया समझ में आया होगा। वीडियो खत्म होने से पहले आपको Angel One के बारे में बताना चाहेंगे। Angel One भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म है। यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप Angel One के साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।